आज हम बनाएंगे सूजी का दूध पीठा की रेसिपी, जो कि खाने में बिल्कुल ही रसमलाई जैसा है और इसे आप डिज़र्ट के रूप में कभी भी बना के सर्व कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं रेसिपी। और मेरा नाम है rubi और स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सूजी की रसमलाई बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर मैंने रख दी एक कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब घी। तो घी को अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे पहले। घी यहाँ पर मेल्ट हो चुकी है। इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें आधा कप सूजी। तो ये सूजी इसमें डाल देते हैं और जो भी सूजी आपके पास है यहाँ पर आप वही सूजी ले सकते हैं। तीन से चार मिनट सूजी को हमें घी के साथ अच्छे से भून लेना है। तो हल्का सा कलर चेंज करना है, सूजी का कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है यहाँ पर। और यहाँ पर मैंने सूजी को लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट भून लिया है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ और सूजी हमारी भून गई है। इसके जो दाने हैं वो थोड़ा सा फूल गए हैं भूनने की वजह से। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे दूध। तो आधा लीटर फुल क्रीम दूध मैं इसमें डाल रही हूँ। थोड़ा थोड़ा डाल के मिला लेंगे पहले। तो अभी मैंने थोड़ा ही दूध डाला है। पहले जो इसमें जो गुठलियाँ बन गई हैं सूजी की, उसे हम अच्छे से तोड़ लेंगे। उसके बाद पूरा दूध ऐड कर देंगे इसमें और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे इस टाइम पे। और यहाँ पर मैंने सूजी को अच्छे से मिला लिया है और इसके बाद जो दूध रह गया है मैं इसमें पूरा ऐड कर देती हूँ। और अच्छे से इसे मिक्सचर को अब ड्राई होने तक पका लेंगे। जब तक ये बिल्कुल आटे की तरह नहीं तैयार हो जाता तब तक इसे हम पकाते ही रहेंगे। इसके साथ ही इसमें मैं ऐड कर रही हूँ चीनी। तो एक चौथाई कप मैं यहाँ पर इसमें चीनी भी डाल दे रही हूँ ताकि चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो जाए इसमें और मिक्स हो जाए। फुल फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पका लेंगे क्योंकि बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाएगा और बिल्कुल हलवे की तरह ये तैयार हो जाएगा। तो इसे हम लगातार ही चला लेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन सकती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि थोड़ा ये ड्राई हो गया है, लेकिन इसे हमें पूरी तरीके से जैसे हलवा होता है बिल्कुल उस कंसिस्टेंसी का तैयार करना है। यहाँ पर ये मिक्सचर थोड़ा और ड्राई हो चुका है तो इसे और भी ज़्यादा ड्राई करना है। किनारों को अच्छे से क्लीन करते जाएंगे साथ साथ ही। और साथ में यहाँ पर मैं एक चम्मच घी भी डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से भुन जाए। घी डालने से जो मिक्सचर है अच्छे से कढ़ाई भी छोड़ देगा। तो इतना ड्राई हो चुका है, लेकिन इसे हम थोड़ा और ड्राई करेंगे।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मिक्सचर है इस तरीके से खट्टा हो गया है। तो बस इसे इतना ही पकाना है। इसे निकाल लेते हैं किसी दूसरे बर्तन में। और यहाँ पर पूरे मिक्सचर को मैं इस प्लेट में निकाल देती हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए और ये देखने में बिल्कुल मावे जैसा लग रहा है। इसे इतना ठंडा करना है कि हम इसे हाथ लगा सकें और तब तक हम बाकी तैयार करते हैं। तो यहाँ पर सेम कढ़ाई में जिसमें हमने ये मिक्सचर तैयार किया है, इसी में हम डाल देंगे फुल क्रीम दूध। तो एक लीटर यहाँ पर मैं फुल क्रीम दूध ले रही हूँ, ये इसमें डाल देते हैं और इसमें बॉयल आने तक पहले हम पका लेंगे। दूध में बॉयल आ गया है। इस टाइम पे हम इसमें ऐड कर देंगे इलायची का पाउडर। तो यहाँ पर इसमें मैं डाल रही हूँ तीन से चार क्रश की हुई इलायची और इसके साथ यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ केसर के धागे। तो कुछ केसर के धागे इसमें डाल देते हैं और चार से पाँच मिनट इसे ऐसे ही बॉयल होने देना है। और साथ में मैं इसमें चीनी भी ऐड कर रही हूँ। तो एक चौथाई चम्मच यहाँ पर मैं चीनी डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये चीनी भी मैंने ऐड कर दिया है और अब इसे तीन से चार मिनट अच्छे से पका लेंगे, जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से दूध में मिक्स हो जाए, पूरा फ्लेवर दूध में आ जाए इलायची का, केसर का। और धीरे धीरे दूध का कलर भी चेंज हो रहा है केसर की वजह से। और साथ में जो मैंने यहाँ पर ये सूजी रखी थी वो भी अब इतनी ठंडी हो गई कि इसे हाथ लगा सकते हैं और इसका टेक्सचर बिल्कुल मापे जैसा आ गया है, ये देखिए। तो अब इसके बनाते हैं पेड़े। फ्लेम को लो रखते हुए दूध को मैंने गैस पर चढ़ा रहने दिया है और साथ में जो मिक्सचर है हम हाथों पे थोड़ा सा घी लगा लेंगे और इसे अच्छे से दोबारा से इसे हम तैयार करेंगे, क्योंकि बिना घी लगाए हाथों पे ये मिक्सचर चिपकने लगेगा। तो एक बार अच्छे से इसे दोबारा से गूंद लेते हैं। तो अभी ये थोड़ा गर्म भी है तो छूने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, तो अंदर से थोड़ा ये गर्म रह गया था। तो मैंने इसे एक बार अच्छे से मिला दिया है। थोड़ा सा गर्म है तो हाथों पे मैं दोबारा से घी लगा रही हूँ। तो यहाँ पर हाथों पे मैंने थोड़ा घी लगा लिया है और स्पून की हेल्प से जो मिक्सचर है हम थोड़ा सा ले लेंगे और इस तरीके से हम इसके पेड़े बना लेंगे। पीठा भी कह सकते हैं आप इसे। देखिए बिल्कुल क्लीन सा टेक्सचर आ रहा है इसमें और इस तरीके से हथेलियों पे रख के हम इसके पेड़े जैसे शेप दे देंगे। जैसे रसमलाई होती है बिल्कुल वैसा ही शेप देना है इसे। तो इस तरीके की होती है रसमलाई, तो ऐसा ही शेप इसे दे देते हैं।
अगर ये मिक्सचर हाथों पे चिपकता है तो आप घी लगाते जाएं और इसे बनाते जाएं तो फिर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो इस तरीके से पेड़े बना लेने हैं। और यहाँ पर मैंने सूजी के सारे पीठे बना के तैयार कर लिए हैं और इस तरीके से ये तैयार हो गया है। और अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। और साथ में यहाँ दूध थोड़ा सा गाढ़ा भी हो चुका है और इसमें बॉयल भी आ रहा है। तो फ्लेम को बिल्कुल फुल रखना है और फुल फ्लेम पे ही हमें इसमें जो हमने पीठे बना के रखे हैं वो डालना है। तो एक एक करके ही डालेंगे। तो बॉयल दूध हो रहा हो तभी इसे डालना है और थोड़ा सा दूरी बना के ही डालेंगे और थोड़ा सा रुक जाएंगे ताकि जो इसका बॉइलिंग है वो बंद ना हो। इस तरीके से अगर आप दूध बॉयल नहीं हो रहा और पीठे डालते जाएंगे तो ये जो हमने सूजी के ये पीठे तैयार किए हैं, पेड़े तैयार किए हैं, ये टूट जाएंगे। तो यहाँ पर मैं सभी डाल देती हूँ धीरे धीरे करके। पीठे डालने के बाद इसे हम थोड़ी देर बॉयल होने देंगे, नहीं तो ये अगर हम इसमें तुरंत ही चलाने लगेंगे तो टूट जाएंगे। तो थोड़ा सा इसे हम पकने देंगे दूध के साथ। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं, तो बहुत ही हल्के हाथों से इसे हम थोड़ा चला लेंगे और इन्हें तब तक हमें पकाना है जब तक कि जो पीठे हैं ऊपर नहीं आ जाते तब तक तब तक इन्हें पकाना है। तो अभी ये दिखाई नहीं दे रहे हैं, जब ये पक जाएंगे तो ये दूध के ऊपर इस तरीके से आ जाएंगे, कढ़ाई में सतह पे आ जाएंगे पूरे। तो तब तक ही इसे पकाना है। साथ में यहाँ पर थोड़े से बादाम मैं डाल देती हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारे ये पीठे थे दूध के ऊपर आ गए हैं, इस तरीके से तैरने लगे हैं। तो ये जो हमारी रसमलाई है सूजी की बिल्कुल तैयार हो गई है। आप चाहें तो दूध को और भी ज़्यादा यहाँ पर थिक कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर फ्लेम ऑफ कर दिया है। और देखिए ये हमारा रसमलाई बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो मैं इसे करती हूँ सर्व। आप चाहें तो इसे ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं। और देखिए बिल्कुल रसमलाई जैसा ही तैयार हुआ है ये। और ये सूजी की रसमलाई देखने में तो रसमलाई जैसी है ही, साथ में खाने में भी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है ये। दो से तीन दिन आराम से इसे फ्रिज में स्टोर करके आप इंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरीके से सूजी की रसमलाई आप ज़रूर ट्राई कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए, कमेंट करके शेयर कीजिए रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।